Square root of double seven by long division method कैसे फाइंड करें अभी हम समझेंगे। दोस्तों ये आपका दो अंकों की संख्या है, इसको जैसा है वैसा हम बाहर लिख देते हैं और इस संख्या के आधार पर एक ऐसी संख्या का चुनाव किया जाता है जिसका खुद के साथ मल्टीप्लाई करने पर जो आपका वैल्यू आ रहा है, जैसे हमने आठ गुणा आठ किया कितना आ रहा है चौंसठ, ये आपका इस संख्या से छोटा रहना चाहिए, ठीक है। तो ये चौंसठ क्या है, इससे छोटा है, या कभी-कभी आपको इसके बराबर भी देखने को मिलता है। ओके, अब जैसे इससे हम बड़ी संख्या लें, जैसे नौ गुणा नौ लें, कितना आ गया इक्यासी, ये आपका देखिए इससे बड़ा आ गया, तो जैसे ही बड़ा आता है वहाँ रुक जाना है, इससे पहले वाली संख्या को लेना है। और यहाँ पर हम संख्या कहाँ से कहाँ तक ले सकते हैं, एक से लेकर नौ की रेंज तक ले सकते हैं। तो यहाँ पे हमने किसको लिया, आठ गुणा आठ को। एक बार इसको हम ऊपर लिख देंगे, इनको फिर ऐड करना है, इसको माइनस करना है। ओके, अब आगे क्या करें, इस संख्या को ऐसे लिख सकते हैं पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो, आप कहेंगे हाँ लिख सकते हैं, दो डिजिट को एक साथ ले लो, इस पॉइंट को यहाँ लिख देते हैं, अगले डबल ज़ीरो हम यहाँ ले आते हैं। अब क्या करें, इसके साथ कौन सी संख्या लें उसका गुणा करें कि हमें यह मिलना चाहिए या इससे छोटी संख्या मिलनी चाहिए। देखिए हम इसके साथ यदि आठ लेते हैं, आठ का गुणा करते हैं, देखिए यहाँ पे आठ आठ चौंसठ छः करे चले, आठ से अड़तालीस चार चौपन पाँच करे आ गया, आठ पाँच तेरह। देखिए आपका इस तेरह सौ से बड़ा आ गया, तो बड़ा तो हम लेना नहीं है, और जो बड़ा वैल्यू आ रहा है वो इससे ज़्यादा बड़ा नहीं, थोड़ा बड़ा है। इसका मतलब क्या है, आठ से जैसे हम एक छोटी संख्या लेंगे, किसको, सात को, तो हमारा यहाँ पे काम बन जाएगा। किसको लिया, सात को, मल्टीप्लाई कर दो, उनपचास चार के लिए आ गया, सात संग बयालीस चार छियालीस चार के लिए आ गया, सात चार कितना ग्यारह। ओके, उसके बाद वही आपका इसको जोड़ना है और इसको घटाना है, कितना एक तीन एक सौ इकतीस आ गया। जो हमारे पास घटाने पर वैल्यू आएगी इसके साथ अगले डबल ज़ीरो ले आना है, ठीक है। अब क्या करें दोस्तों, इसके साथ कौन सी संख्या लें उसका गुणा करें कि हमें यह मिलना चाहिए। ओके, तो अब की बार मुझे लग रहा है कि सात को ही लेना पड़ेगा। सात को लिया, सात का गुणा किया, सातों सात उनपचास, चार कैरी चला गया, सात चौक अट्ठाईस, चार कितना बत्तीस, तीन के आ गया, सातों सात उनपचास, तीन कितना बावन, पाँच के आ गया, सात पाँच बारह। ये तेरह हज़ार है, ये बारह हज़ार कुछ है, ठीक है, ये तेरह हज़ार कुछ है, ये बारह हज़ार कुछ है, यानी इसके हम बिल्कुल नज़दीक पहुंच गए। किसको लिया, सात को। उसके बाद फिर माइनस करना है, प्लस करना है। इस तरीके से आप ये अपने आगे के स्टेप कर सकते हैं। यह जो हमारा वैल्यू निकला है ये आपका square root of double seven है, यानी इसका वर्गमूल का वैल्यू है। हमने किसके द्वारा निकाला, ये आपका दोस्तों Long division Method के द्वारा हमने कैलकुलेट किया।
तो इस तरीके से हम अपना Long division Method से किसी भी संख्या का वर्गमूल निकाल सकते हैं। यह वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट कर बताएं। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।